अब इसी वीडियो में हम देखेंगे कि हमने रिमूव कैसे करना है फाइल्स और डायरेक्टरी को एज ए root user. ये थोड़ा सा डिफरेंट बिहेव करेगा, फिर हम रीज़न देखेंगे कि क्यों डिफरेंट बिहेव कर रहा है, उसको रीज़न को फाइंड आउट करने की। तो अगेन हमें जब भी एक्सपेरिमेंट करना है तो हमें कुछ फाइलें होनी चाहिए, तो हम टच करके के वन के टू फाइल बना देंगे, उसके बाद दो directories बना देंगे, make directory test one test two, फिर टेस्ट वन डायरेक्टरी के अंदर चले जाएंगे, वहाँ पे फिर टच करके एफ वन और एफ टू फाइल बना देंगे, एक हाथ पीछे आ जाएंगे। अब मैं दिखा रहा हूँ कि, कि आप दूसरी डायरेक्टरी में जाने के लिए अब क्या है, दो स्टेप में जा रहे हो, सी डी डॉट डॉट आप पेरेंट डायरेक्टरी में वापस आ गए। फिर हम इसको क्या कर सकते थे, C D dot dot slash test two भी कर सकते, तो एक ही कमांड से आपके दोनों स्टेप हो जाते। फिर उसके अंदर भी हमने टच करके बना दिया, फिर हम एक वापस आ गए। तो फिर हम अगेन एल एल से चेक कर लेंगे कि भाई फाइलें डायरेक्टरी हैं प्रॉपर, ट्री कमांड से भी चेक कर लेंगे। फिर उसके बाद हम रिमूव करके देखेंगे। जैसे हम पहली फाइल रिमूव के वन करेंगे तो ध्यान रखो ये आपसे कंफर्मेशन के लिए पूछेगा, हालांकि हमने आई नहीं लगाया फिर भी वो कंफर्मेशन के लिए पूछेगा, तो हम कंफर्म कर देंगे डिलीट करने के लिए। ऐसे ही जब हम rm -r करेंगे तो ये फिर क्या करेगा, डिलीट करने से पहले कंफर्मेशन पूछेगा, तो फिर हम कंफर्म कर देंगे। ये मीन आप नॉर्मल आर कमांड भी चला रहे हो, आई लगा नहीं रहे हो, फिर भी हमेशा वो क्या करता है, आई लगाना पड़ता है। अब क्या है कि सपोज इसके अंदर टेस्ट वन के अंदर हज़ार फाइलें होती, ऐसे तो बहुत टाइम लग जाना था बार बार यस यस करते। तो हमारे पास एक और बड़ी यूज़फुल कमांड है rm -rf। तो ये क्या करती है, हम कह देते कि नहीं पूछना नहीं है हमारे से, बस डिलीट कर दे। तो rm -rf test two, तो ये क्या कर देगा, डायरेक्टली फाइल्स और डायरेक्टरी को रिकर्सिवली एंड फोर्सफुली रिमूव कर देगा और आपसे कोई कंफर्मेशन नहीं हो जाएगा। वही दिक्कत ये है कि क्यों डिफरेंट बिहेव कर रहा है, है कई बार हम ये पूछ लेते हैं भी इंटरव्यू में भी, क्यों, रीज़न बताइए, तो हम देखना चाहते हैं कि क्या रीज़न है। जैसे ही हम आपने क्या करना है, रीज़न को फाइंड आउट करने के लिए आपने alias कमांड चला के देखनी है as a normal user, as a root user. अब जैसे ही आप alias कमांड चलाओगे एज ए root user, आप सरप्राइज हो जाओगे कि वहाँ पे एक alias क्रिएट किया हुआ है, rm का alias क्रिएट किया हुआ है, जिसमें क्या लिखा हुआ है, rm is equal to rm minus i.
तो बेसिकली क्या हो रहा है कि जैसे ही हम rm कमांड चलाते हैं तो वो उन्होंने क्या कर दिया, वो rm कमांड नहीं चलती, डिल्यूटेड फॉर्म चलती है उसकी, मतलब क्या है rm minus I purposefully बनाया गया है, क्योंकि गलती से अगर रूट की तरह रिमूव कमांड हो, होगी तो वो चाहते हैं कि आपसे एक बार येस नो पूछ ले, उसके बाद ही डिलीट कर दे। तो उन्होंने थोड़ा सा alias को यूज़ करके रूट के लिए बल्कि इस rm कमांड को थोड़ा सा लेस पावरफुल बना दिया है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इस चीज़ के लिए बचने के लिए अगर रूट की तरह कोई डायरेक्टरी हमने डिलीट करनी है तो हम साथ में एफ ऑप्शन भी लगा देते हैं। तो इसका मीनिंग ऑप्शन, डिफरेंट ऑप्शन का क्या मीनिंग हुआ, R mean recursively, I mean interactive, F mean forcefully. तो ये ध्यान रखना है, इसलिए बिहेव कर रहा है। इसका मीनिंग ये alias का है। कई बार हम डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं ही पार्टिसिपेंट से पूछना चाहते होते कि alias के बारे में, तो मैं इनडायरेक्टली पूछ लूँगा अभी rm एक नॉर्मल यूज़र के लिए और root user के लिए क्यों डिफरेंट बिहेव करती है। और मैं बहुत बारी देखता हूँ कि आंसर्स नहीं पता होते, इससे मुझे पता गेस हो जाता है कि भाई फंडामेंटल्स कितने क्लियर हैं। तो इस चीज़ों का ध्यान रखना है। अब हमारा एक क्वेश्चन है कि क्या हो जाएगा अगर हम ये कमांड चलाएंगे rm minus r f, उसके बाद स्पेस दे के सिस्टम रूट कर देते हैं। पहली बात तो ये कभी भी नहीं चलानी है, कभी भी आपने ये कमांड नहीं चलानी है। क्या होगा, ये आपके सारे सिस्टम को ही डिलीट कर देगा। प्लीज़ कभी भी नहीं, ये मैं आपको एक पावर दिखा रहा हूँ rm आई। इसलिए हम क्या कहते हैं, कभी भी आप जब काम कर रहे होते हो root user की तरह, पहली बात तो आप root user की तरह काम करो ही ना, नॉर्मल यूज़र की तरह करो, ठीक है। अगर बाई चांस करना भी पड़ता है तो प्लीज़ कहीं जाने से पहले, अगर सिस्टम से आप उठ के जा रहे हो कहीं पे, सिस्टम के पास नहीं बैठे हो, तो आप प्लीज़ लॉग आउट कर जाओ, क्योंकि अगर कोई किसी पर्सन ने भी आके ये कमांड चला दी तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया। इसको रियल लाइफ में समझाने के लिए मैं एक सिंपल सी एग्जांपल ले लेता हूँ। सपोज मेरा दस मंजिला इमारत है, ठीक है, दस मंजिला इमारत है, और किसी दिन मैं गुस्से में आके कह देता हूँ कि मैं अपनी पहली वाली मंजिल डिलीट करने लगा हूँ, तो क्या होगा, करनी चाहिए मेरे को, क्या होगा, नुकसान हो जाएगा, सारी मंजिलें नीचे आ जाएंगी। सेम वे सारा कुछ सिस्टम रूट के अंदर ही होता है, उसके ऊपर ही है सारा कुछ। अगर हम ये कमांड चला देंगे तो क्या हो जाएगा, बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। प्लीज़ आपने ये नहीं करना है कभी भी, और मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा अगर आप गलती से कर भी देते हो तो। प्लीज़ ये आपको समझाने के लिए है कि पावर ऑफ द commands. हम इसके अब अगली वीडियो में डेमो देखेंगे कि क्या है।